हेलो दोस्तों, मैं विनोद, मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ किस तरह से आप CESC का इलेक्ट्रिसिटी का मंथली बिल अपने मोबाइल से पेमेंट करेंगे। अगर आप चाहते हैं लंबे लाइन में खड़ा ना होना और घर बैठे ही अपने मोबाइल से इलेक्ट्रिसिटी का बिल का पेमेंट करना, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। मैं आपको आसान तरीका बताऊंगा, आपको किसी भी ऐप्स की डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट ही अपने मोबाइल से CESC के पोर्टल में जाकर Online Payment कर सकते हैं। मैं सारे प्रोसेस आपको इस वीडियो को ज़रिए बताने जा रहा हूं। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। चलिए जानते हैं किस तरह से Online Payment करेंगे। सबसे पहले आप गूगल का होम पेज खोल लीजिए अपने मोबाइल से। सर्च बार में आपको क्या टाइप करना है, C E S C, C E S C type कीजिए। टाइप कर कर सर्च कीजिए। सर्च करते हैं आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं C E S C power utility company दिखा रहा है। आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही ये आपको CESC का ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चला जाएगा। जैसे देख सकते हैं ये CESC का डैशबोर्ड है। यहाँ पर आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिलता है, CESC से रिलेटेड, इलेक्ट्रिसिटी से इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ मिलता है। आप यहाँ देख सकते हैं क्विक लिंक्स दिया हुआ है। क्विक लिंक्स आप यहाँ देख रहे हैं। क्विक लिंक्स में आपको यहाँ पर देखिए दिखाई रेड कलर का दिखा रहा है क्विक बिल पे। आप क्विक बिल पे पर क्लिक कीजिए। क्विक बिल पर क्लिक करते हैं देखिए आपको यहाँ दिखाएगा पेमेंट सर्विसेज। ये सारे पेमेंट सर्विसेज यहाँ आपको दिखा रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं मंथली बिल, मंथली बिल देखिए मैं आपको जूम कर दे रहा हूँ। मंथली बिल, आपको मंथली बिल पर क्लिक करना है। आप मंथली बिल पेमेंट करने जा रहे हैं। देखिए अब क्या है, देखिए आसान है। देखिए कस्टमर आईडी, यहाँ पर देखिए कस्टमर आईडी मांग रहा है। देखिए pay your monthly electricity consumption bill का नीचे देखिए दिया है कस्टमर आईडी। आपका जो 11 डिजिट का कस्टमर आईडी है, आप अपना CESC का इलेक्ट्रिसिटी का बिल देखिएगा, वहाँ पर कस्टमर आईडी दिया रहता है। देखिएगा वहाँ पर देखिए अगर ना ग्यारह डिजिट का होता है, ग्यारह नंबर का, आप ग्यारह नंबर का यहाँ डिजिट डालिए। उसके बाद देखिए जो कैप्चा दिया हुआ है बॉक्स में, रिफ्रेश इमेज जो बोला इमेज, वो इमेज को यहाँ पर टाइप करना है। अगर इमेज समझ नहीं आया तो रिफ्रेश कीजिएगा, नया इमेज आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पर जो है आपको please enter the text shown in जो दिखा रहा है उस पर उसको टाइप करना है सेम टू सेम। उसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करते ही आपका जो इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल है वो दिखाएगा, आपका नाम, एड्रेस, सारे चीज़ इन्फॉर्मेशन बताएगा।
प्रोसीड करने के बाद आपका बिल का सारा डिटेल्स दिखाएगा, आपका नाम, एड्रेस, सारे चीज़ दिखाएगा। अगर ये बिल आप ही का ही है तो देखिए यहाँ एक बॉक्स दिया हुआ है, इस बॉक्स पर क्लिक करना है। I confirm that the above details are accurate, मतलब आप कंफर्म कर रहे हैं कि ये जो बिल आप पेमेंट करने जा रहे हैं आप ही का ही है, सारी डिटेल्स सही है। आप इस पर क्लिक कीजिए। आपको क्लिक करने के बाद आपको पे बिल देखिए एक्टिव हो जाता है। पे बिल पर आपको क्लिक करना है। पे बिल पर आप क्लिक कीजिए। पे बिल पर क्लिक करते हैं, देखिएगा pay your monthly electricity consumption bill आपका आ जाएगा। बिलिंग अकाउंट दिखा रहा है, मतलब कौन सा मंथ का पेमेंट करने जा रहा है, आपका अमाउंट कितना है, ये सारे चीज़, ड्यू डेट, सारे चीज़ यहाँ आपको दिखाएगा। उसके बाद नीचे देख सकते हैं यहाँ दिखा रहा है पे यूजिंग, आप किस से पेमेंट करना चाहते हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, वॉलेट से, आप जिससे चाहे पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं उदाहरण का तौर से credit card and debit card को चूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर चूज़ करते हैं, देखिए आपके पास यहाँ ऑप्शन आ जाएगा। मैंने क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड जैसे ही चूज़ किया, यहाँ पर दिखा रहा है गेटवे दिखाता है, पेटीएम है, बिल डेस्क है, एचडीएफसी बैंक है, एक्सिस बैंक है, आरबीएल है। ये गेटवे है जिसके थ्रू आपका पेमेंट होगा। आप चाहे तो पेटीएम से कर सकते हैं, बिल डेस्क से कर सकते हैं, जिससे भी आपको मन करे जहां है आपका पेमेंट। अगर आपका पेटीएम है पैसा, पेटीएम से भी कर सकते हैं, या बिल डेस्क, बिल डेस्क और एचडीएफसी। ये ज़रूरी नहीं है कि इसमें आपका अकाउंट होना चाहिए, ये गेटवे है, इसके थ्रू पेमेंट होगा। तो मैं उदाहरण के तौर से बिल डेस्क को पेमेंट मैंने क्लिक कर लिया। बिल डेस्क पर क्लिक करते हैं, दिखा दिखा रहा है, देखिए W W dot C E S C dot co dot in बता रहा है please select the check box for the same and condition. आपको बोल रहा है कि चेक बॉक्स को क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर I agree पर इस पर क्लिक करना है, उसके बाद ही होगा। उसके बाद देखिए फिर मैंने बिल, बिल डेस्क को क्लिक किया, दिखा रहा है please do not close your site. देखिए उसके बाद आपको यहाँ पर अमाउंट जो है वो आ जाता है, कितना पेमेंट करना है देख सकते हैं। मेरा ये बिलिंग अमाउंट यहाँ दिखा रहा है, ये क्रेडिट कार्ड को देखिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे बाय क्रेडिट कार्ड, यहाँ वीज़ा, मास्टर कार्ड, सारे कार्ड यहाँ पर दिया है। उसके बाद आपको सिंपल सा कार्ड नंबर यहाँ डालना है, उसके बाद एक्सपायरी डेट डालना है, ईयर डालना है, सी वी सी जो आपके कार्ड के पीछे लिखा रहता है थ्री, थ्री डिजिट वो डालना है। उसके बाद आपका नाम, कार्ड में जो नाम दिया हो, जिस कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो कार्ड का होल्डर का नाम। उसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। देखिए बहुत ही आसान तरीका है। यहाँ पर देखिए और भी गेटवे दिया हुआ है, डेबिट कार्ड से भी चाहे पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड चूज़ कर लीजिए। देखिए डेबिट कार्ड यहाँ आ गया डिटेल्स। अगर आप चाहते हैं debit card with ATM PIN card, इससे भी आप कर सकते हैं। अगर आप स्कैन करके करना चाहते हैं तो स्कैन, जो आपका सहूलियत है वो चूज़ कर लीजिए। देखिए मैंने डेबिट कार्ड यहाँ चूज़ कर दिखाना चाह रहा हूँ, तो सेम आएगा, card numbers, expiry date, year, CVC, card नाम, नेम। उसके बाद देखिए मेक पेमेंट, मेक पेमेंट पर क्लिक करते हैं, देखिएगा आपका जो बिल है अमाउंट वो यहाँ शो करेगा, एक ओटीपी।
आएगा, ओटीपी को आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। डालने के बाद आप अपना पेमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों आज आप लोगों ने जाने किस तरह से CESC का इलेक्ट्रिसिटी का बिल आप अपने मोबाइल से ही पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।